क्या लाए थे, क्या ले जाओगे, कितने दिलों में धड़कते हो तुम, बस यही महसूस करके एक दिन सुकून से मुस्कुराओगे। हम सब यही चाहते हैं ना दोस्तों कि हम किसी के दिल के साथ सच्ची तरह से कनेक्ट हो, कोई हमें प्यार करे, हम उन्हें प्यार करें, हम उनके दिल में उतर जाए, हम उनके दिल की बात समझे और कोई हमारे दिल की बात समझे। यही तो ज़रूरी है। सारी दुनिया भाग रही है लेकिन हर कोई अंदर ही अंदर अकेला है। उस अकेलेपन को ही तो पकड़ना है, उसके दिल में तो उतरना है, उस अकेलेपन में ही तो अपनी जगह बनानी है। तो आज हम उसी पे बात करेंगे। बस मैं आपके पाँच मिनट लूँगी। हाँ, पाँच मिनट आप मेरे साथ इस वीडियो पे रहो और मैं आपको सेवन ऐसे सात ऐसे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बताऊंगी कि जिनको फॉलो करके आप किसी के भी दिल में उतर सकते हो। हाँ, अपनी बात किसी को भी समझा सकते हो, उनकी बात समझ सकते हो। तो चलो शुरू करते हैं। सो, uh, पहला पॉइंट है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, हाँ, जेन्युइन, कि आप कितने जेन्युइन हो, आप जिसके दिल में उतरना चाहते हो वो लोग कितने जेन्युइन हैं। अगर आप रियल में जेन्युइन हो, आप फेक नहीं हो और सच, एक सच्चा रिश्ता शुरू करना चाह रहे हो, तो सामने वाला आपको समझेगा। ये आपके रिश्ते की बुनियाद है। और अगर ये बुनियाद स्ट्रांग है, आप जेन्युइन हो, आप में बनावट नहीं हो, जो आप रियल हो वही हो, तो पक्का रिश्ता अच्छा बनेगा और दिल से बनेगा। दूसरा पॉइंट, वर्ड से ज़्यादा एक्शन मैटर करते हैं। सिर्फ कहो मत हाँ कि आ, मैं तेरे लिए कुछ भी कर दूंगा या जब जब भी तुझे ज़रूरत होगी मैं सबसे पहले तेरी मदद करूंगा, करके दिखाओ। जब भी तुम्हारे दोस्तों को जिससे तुम प्यार करते हो उसे जब भी तुम्हारी ज़रूरत है सबसे पहले खड़े मिलो, सबसे पहले वहाँ पहुँचो, दिखाओ कि तुम उसके लिए कितने ज़रूरी हो, तुम उसकी प्रायोरिटी हो, कितने इंपॉर्टेंस रखते हो तुम। और जब तुम उसकी ज़रूरत में उसके साथ रहोगे तो धीरे धीरे उसकी लाइफ में तुम्हारी इंपॉर्टेंस बन जाएगी, तुम्हारी जगह बन जाएगी और तुम उसके दिल में जगह बना लोगे। तीसरा पॉइंट, हर एक इंसान की अपनी वैल्यूज़ होती है, उसके अपने ओपिनियन होते हैं, उनकी रिस्पेक्ट करो। तुम जिसको भी पसंद करते हो, ज़रूरी नहीं है कि उसकी ओपिनियन और तुम्हारी ओपिनियन मैच करेगी, नहीं। अगर कोई भी आर्ग्यूमेंट होता है या कोई भी बात होती है और अगर ओपिनियन अलग अलग भी है और डिसएग्रीमेंट भी हो रहा है, एक बात पे अग्रीमेंट नहीं भी हुआ, तो उस उस डिस्कशन को क्लोज क्लोज कर दो डिसएग्रीमेंट के साथ, एक स्माइल के साथ। ज़रूरी नहीं है ना कि दोनों का ओपिनियन सेम हो। उसकी रिस्पेक्ट करो, उसके जो भी उसकी वैल्यूज़ हैं उसकी रिस्पेक्ट करो, उसके ओपिनियन की रिस्पेक्ट करो। बहुत ज़रूरी है सामने वाले के दिल में जगह बनाने के लिए कि आप उसकी इज्जत करते हो। फोर्थ पॉइंट है, जो भी आपका दोस्त है या आप जिससे आप प्यार करते हो उसकी इनसिक्योरिटीज़ को पहचानो, उसके साथ वक्त बिताओ, देखो वो कौन से पॉइंट्स है जिससे उसका कॉन्फिडेंस लूज होता है। फ्रेंड्स, हर कोई हर कोई लगा हुआ एक दूसरे की टांग खींचने में, एक दूसरे को नीचा दिखाने में, लेकिन अगर तुम जेन्युइनली उसे प्यार करते हो तो उसको उस उस पॉइंट को समझो, हाँ, कहाँ वो वीक हो रहा है, कहाँ वो इनसिक्योर है, कहाँ उसका कॉन्फिडेंस गिरता है, उसको पकड़ो और फिर उसको उसको हेल्प करो उस कॉन्फिडेंस को उसके बूस्ट करने में। उसके अंदर क्या अच्छाइयाँ हैं वो उसे बताओ, उसको अप्रिशिएट करो, उसकी स्ट्रेंथ्स बताओ क्या है, और धीरे धीरे उसका कॉन्फिडेंस बिल्डअप होगा। और जब कोई किसी की कॉन्फिडेंस बिल्डअप में, पर्सनैलिटी डेवलपमेंट में, मेंटल स्ट्रेंथ में हेल्प करता है ना, तो वही वहाँ से पक्के रिश्ते की बुनियाद शुरू होती है। तो उसकी मदद करो उसकी इनसिक्योरिटी से उस बाहर आने में। फिफ्थ पॉइंट है कि कभी एक रैंडम कॉल भी करो, हाँ, पूछो, एक एक फिक्र दिखाओ कि मैं तेरी फिक्र करता हूँ, तू कैसी है या तू कैसा है, ठीक है, तुझे मेरी ज़रूरत तो नहीं है ना, तू ठीक है ना। तो एक रैंडम कॉल करो और पूछो कि वो सब जो वो जहाँ है ठीक है, उसे तुम्हारी ज़रूरत तो नहीं है। ज़रूरी नहीं है हर बार वो तुम्हें फ़ोन करके बताएगा, कई बार तुम्हें भी पता लगाना पड़ेगा वो क्या कर रहा है और वो कैसा है। नेक्स्ट पॉइंट, कोई भी इशू हो आपके रिलेशनशिप में, this is the sixth point, हाँ, कोई भी इशू हो आपके रिलेशनशिप में, उस इशू को अनअटेंडेड मत छोड़ो। बहुत प्रायोरिटी है यार, वहाँ पहुंचो, बात करो उससे कि यार जो भी इशू हुआ, जो भी मिसअंडरस्टैंडिंग हुई, उसको क्लियर करो। वो प्रायोरिटी होनी चाहिए आपके रिलेशनशिप के लिए। अगर आप कोई भी इशू अनअटेंडेड छोड़ते हो तो सामने वाले को नजर आता है कि आप प्रायोरिटी नहीं हो यार उसकी। पहुंचो और उसको, उस पर किसी भी चीज़ की फ्रस्ट्रेशन मत उतारो, हाँ, उसकी बात को सुनो, समझो और जितनी भी मिसअंडरस्टैंडिंग्स हैं उसको क्लियर करो। अब बात करेंगे हम लास्ट पॉइंट पे, सेवन पॉइंट। जो भी वो राज आपका दोस्त या जिससे आप प्यार करते हो वो आपसे शेयर करता है कोई भी राज, तो किसी को बताओ मत। ये बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है यार, कोई हमें बोलता है कि ये सिर्फ मैं तुझे बता रहा हूँ, किसी को बताना मत। इसकी वैल्यू समझो। कभी भी किसी के सीक्रेट को शेयर मत करो किसी के साथ, अपने दिल में रखो। अपने दिल में जब तुम उसके सीक्रेट को रखोगे, उसको सही सॉल्यूशन दोगे, तो दिल के रास्ते अपने आप खुल जाएंगे। तो यही सात तरीके मैंने आपको बताए, आप इन्हें यूज़ करो किसी का दिल जीतने में, अपना दिल किसी और दिल के साथ जोड़ने में, दोस्त बनाने में, प्यार बनाने में, रिश्ते बनाने में। और फिर कमेंट में मुझे बताना कि आपको कैसा लगा। अगली बार फिर हम किसी एक नए टॉपिक पे बात करेंगे। सो प्लीज़ मेरे साथ कनेक्टेड रहो, इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, लाइक करना और शेयर करना। Thank you. Follow करो और दिल जीतते चलो।